फ्रैंकलिन अपने घर के बाहर एक एलियन को टट्टी करते हुए देख लेता है। देन दोनों के बीच जबरदस्त मार पिटाई हो जाती है एंड इसके बाद कुछ ऐसा होता है। फ्रैंकलिन को जाना था पिकनिक, इसीलिए ये बेवड़ा ऐसे जगह को जाने के बारे में सोचता है जहां पर आज तक इस दुनिया से कोई भी ना गया हो। और इसीलिए ये अपनी जो ट्रॉली वाली बाइक है इसी को लेकर जो है निकल पड़ता है एक ऐसे शॉप में जहां पर मिलती है अनोखी कुरकुरे। मतलब कि उस कुरकुरे को खाने के लिए आज तक दूर दूर से दूर दूर से दूसरे देशों से भी लोग उस कुरकुरे को खाने के लिए आते हैं। फिलहाल फ्रैंकलिन रास्ते में जाते हुए माइकल को देखता है और जब माइकल के पास फ्रैंकलिन पहुंचता है तो माइकल उसे बताता है कि
अरे फ्रैंकलिन भाई, चांद पर क्यों पिकनिक के लिए नहीं चले जाते? वहां पर तो जाने का रास्ता भी मेरे को पता है।
अरे वाह यार, ये तो गजब का आइडिया है, इसके बारे में मैंने कभी सोचा क्यों नहीं। तो चलो यार चलते हैं हम चांद पे पिकनिक मनाने के लिए। और हमारे पास तो एयरप्लेन भी है यार, मतलब कि मैं उस जगह पर बहुत ही आसानी से पहुंच सकता हूं। और एक बार मैं उस जगह पर पहुंच गया, मतलब आप समझ सकते हो मैं कितनी बड़ा सेलिब्रिटी बन जाऊंगा भाई। लोग तो मेरे पास फोटो खिंचवाने के लिए लाइन लगाएंगे। वाह यार, मैं तो सोच कर भी भाई खुशी से गदगद हो जा रहा हूँ। बस दिक्कत ये है कि मेरे पास जो ये प्लेन उड़ाने का लाइसेंस ही नहीं है। बट कोई बात नहीं, अगर पुलिस रास्ते में मेरे को पकड़ लेगी ना तो उस पुलिस को ठोक के भाग जाएंगे आगे से। तो फिलहाल यार हम उड़ान भरते हैं चांद के लिए और चलते हैं जल्दी से चांद की नगरी में पिकनिक मनाने के लिए। एंड जब तक मैं चांद के पास पहुंच रहा हूं ना भाई, आप वीडियो को लाइक करके चैनल को कर दो सब्सक्राइब एंड नीचे में आपका प्यारा सा नाम कमेंट कर देना, मैं उसको पिन कर दूंगा जो सबसे पहले अपना नाम जो है कमेंट करेगा। अबे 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 आपसे बात करते हुए मेरा तो प्लान ही क्रैश हो गया। सेट यार, हट यार, ये मैं कैसे कर सकता हूँ? मुझे चांद पर पहुँचना है और मेरा प्लान ही क्रैश हो गया आधे रास्ते में ही। और ये मैं किस जंगल में आकर फंस गया भाई यार, अब क्या किया जाए? ये कौन सा जंगल है जहाँ पे मैं आकर गिर गया? और ये सामने कौन सा जानवर है भाई? ये कोई डायनासोर है जैसे लग रहा है। एक, अबे एक नहीं, यहाँ पे तो कई सारे डायनासोर हैं। और ये सामने से कोई सुअर आता हुआ मेरी तरफ नज़र आ रहा है, या फिर ये मेरे आंखों का भ्रम है यार। नहीं नहीं, ये तो सुअर ही है जो मेरी ओर बढ़ रहा है, ऐसे मेरे को लग रहा है। अबे हाँ यार, ये तो सुअर ही है जो मेरी ओर बढ़ रहा है। अबे रुक जा रुक जा, साले इसने तो मेरे को ठोक दिया रे बाबा। यार इस सुअर की इतनी हिम्मत, इसने फ्रैंकलिन को ठोका, यानी कि मेरे को ठोका। बेटा अभी तेरे को सबक सिखाता हूँ, ये ले, मैं इस शहर का राजा हूँ और अभी बहुत बड़ा सेलिब्रिटी बनने वाला हूँ, और तू मेरे को ऐसे आकर ढूंस कर भगेगा। भाई ये ले, ये ले, ये ले। अबे लेकिन इसके ऊपर तो कोई मुक्के का असर हो ही नहीं रहा है रे यार। इससे अच्छा है कि मैं इससे जान बचा कर भागूंगा, नहीं तो गुस्से में आकर मेरे को कोई ठोक ना दे। और एक काम करता हूँ भाई, मैं ना गन शॉप जाता हूँ और यहाँ से कोई इस अच्छा सा गन खरीद लेता हूँ, ताकि जो है आ, रास्ते में अगर कोई ऐसे और समस्याएं, कोई एनिमल, जानवर या फिर कोई एलियन मेरे को मिल गया ना, तो उससे निपटने में मेरी मदद हो सके। ये वैसे तो यहाँ पे एक से बढ़कर एक गन दिखाई दे रहे हैं, कौन सा लूँ, कौन सा लूँ। आ, एक काम करता हूँ, ये वाला गन जो है मैं चूज़ कर लेता हूँ। चलो फायर करके देखते हैं। अरे भाई ये तो गजब का है, मतलब अनलिमिटेड बुलेट है इसमें। तो इसी गन को हम सिलेक्ट करते हैं और चलते हैं रे बाबा। चलो अच्छा है कि मैंने गन यहाँ से परचेस कर लिया। अब एक काम करते हैं, रास्ते से किसी की बाइक चोरी कर लेते हैं ताकि हम चांद पर जल्दी से पहुँच सकें। और ये देखो भाई सामने में मुझे एक केटीएम बाइक भी नज़र आ गया। चलो भाई इसी को उठा लेते हैं। एंड जब मैं सेलिब्रिटी बन जाऊँगा ना भाई, इसके ऑनर को दस ऐसे केटीएम बाइक हम दान दे देंगे। चलो फिलहाल तो हम यहाँ से चलते रहे बाबा जल्दी से मून के रास्ते की ओर। भाई अभी बहुत दूर जाना है यार, आप सोच भी नहीं सकते उतना दूर हमें जाना है। और फिलहाल यहाँ पे हो चुकी है अभी नाइट, तो दिक्कत जा सकता है यार, क्योंकि ये रास्ता मेरे लिए नया है और ये रास्ता तो वैसे काफ़ी ज़्यादा डरावना लग रहा है रे बाबा। तो चलो, अबे अबे अरे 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 ये क्या हो गया भाई, मैं बोल ही रहा था कि रास्ता डरावना लग रहा है और यहाँ पे मेरे साथ कुछ अजीब घटनाएं घट गई। चलो फिलहाल चलते हैं, अब चलते ही मेरे को जाना पड़ेगा। लेकिन ये क्या, ये क्या, ये क्या, ये भूत, अबे ये किस टाइप का भूत है यार, इसका तो एक ही आंख नहीं यार, इसके लिए तो मेरा मुक्का ही काफ़ी नहीं। ये काम करते हैं, इसको शॉर्ट गन से उड़ा के देखते हैं, काश मर जाइए। ओके चलो यार ये तो मर गया, इस भूत को भी मारते हैं। चल रहे भाई तू भी जा। ओके मैंने दो दो भूत को उड़ा दिया और वो भी शॉर्ट गन से यार, भरोसा नहीं हो रहा है। लगता है सारे भूत जो है इसी बरगद के पेड़ से आ रहे हैं। और यहाँ पे ग्रेब भी है, क्रेब यार, ग्रेब या क्या बोलते हैं मेरे को पता नहीं, जो भी हो भाई। फिलहाल मेरे को एक पोर्टल ढूंढना है जिसके रास्ते से हम मून के ऊपर जा सकें। और अबे अरे यार सबसे पहले तो इस भूत को मारते हैं यार, ये बार बार दौड़ा दौड़ा के मार रहे हैं, कितने सारे यहाँ पे भूत है समझ नहीं आ रहा है। वो देखो सामने में लेफ्ट साइड पोर्टल है और यहाँ पे दो भूत है, मतलब कि मुझे इस पोर्टल के अंदर जाने के लिए इन दोनों भूत को मारना पड़ेगा यार। तो चलो यार ये शुभ काम जल्दी से करते हैं और बढ़ते हैं सेलिब्रिटी बनने की ओर जल्दी से। अबे बेटा ये ले, ये ले, ये ले, ये ले, ये गया, ये भी गया। ओके अब बिना देरी किए जल्दी से इस पोर्टल के अंदर में हम घुसते हैं रे भाई और पहुंचते हैं हम जल्दी से मून के अंदर में। ऑल राइट मैं पहुंच चुका हूं मून में। यार मैं पहला आदमी हूँ जो कि मून में पहुंचा है, अब तो मैं सेलिब्रिटी बन के ही रहूँगा।
अबे ये क्या एलियन? आजा भाई एलियन, तू भी मिल ले मेरे साथ इस पिकनिक में, आजा आजा आजा। अबे लगता है इसको मारना ही पड़ेगा यार, क्योंकि मेरे ऊपर अटैक कर रहा है। चल बेटा तू चल हट फुट से यहाँ से। अब चलो जहाँ पे पानी है उस वाले जगह को हम ढूंढते हैं ताकि वहाँ पे हम जो है खाना बनाने का काम जल्दी से स्टार्ट कर सकें। लेकिन अरे यार यहाँ पे तो और भी एलियन आ रहे हैं मेरे को अटैक करने के लिए। लगता है मैटर यहाँ पे काफ़ी बढ़ चुका है। ये देखो पीछे से दो चार और एलियन आ गए। भाई यहाँ पे कितने सारे एलियन रहते हैं यार। लगता है यहाँ पे किसी दूसरे ग्रह से आने वालों का परमिशन नहीं है यहाँ पे आना, लेकिन मैं तो आ गया हूँ। अब क्या किया जाए, एक काम करता हूँ, इन्हीं का जो एलियन शिप है ना, इसी को लेकर यहाँ से मैं निकल पड़ता हूँ। रे बाबा
2,000 years later.
घर तो मैं वापस आ गया यार, लेकिन दिक्कत ये हो गई कि अब जो वहाँ की एलियंस हैं रोज़ रोज़ मेरे घर के बाहर आकर पॉटी कर दे रहे हैं। मतलब कि इतनी ज़्यादा मात्रा में ये पॉटी कर रहे हैं ना, और इतनी ज़्यादा उनकी दुर्गंध आ रही है कि मेरे को घर में रहने का मन ही नहीं कर रहा है। यहाँ तक कि उसकी बदबू सड़क के बाहर भी जा रही है, घर के बाहर। इसीलिए मैं अभी गोवा वाले बीच में आ गया हूँ और यहाँ पे मैंने एक छोटा सा झोपड़ी भी बना दिया है। अब कुछ महीने में बस इसी गोवा वाले बीच में रहूँगा ताकि जो है जो एलियन है वो मेरे घर पे आकर पॉटी करना भूल जाए।